Good morning dear students, this is Bhupinder Singh. I hope आप सभी ठीक होंगे स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स जो हमारा कंसेप्ट चल रहा था वो हमारा रोमन न्यूमेरल का चल रहा था। स्टूडेंट्स आज हम उसी कंसेप्ट को आगे करते हैं। तो स्टूडेंट्स जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, write the Roman numeral for. हमें जो हिंदू अरेबिक न्यूमेरल दिए हैं इसको हमने रोमन न्यूमेरल में कन्वर्ट करना है। तो स्टूडेंट्स हमने इजीली ये कर सकते हैं कन्वर्ट, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो सर सिक्सटी है, सिक्सटी को हम रोमन न्यूमेरल में कैसे लिखते हैं, एल, जो एल होता है वो हमारा क्या होता है फिफ्टी, और जो राइट में हम लिख देते हैं छोटा सिंबल तो वो प्लस हो जाता है। तो एल एक्स क्या हो गया हमारा सिक्सटी, एंड फाइव की क्या सिंबल होता है बी। वो देखो स्टूडेंट्स ये हमारा सिक्सटी फाइव का सिंबल हो गया। इसी तरीके से हम क्या करते हैं एट्टी फोर, तो एट्टी के लिए हम एल हमारा क्या हो गया fifty, sixty, seventy, eighty and four के लिए क्या लिखते हैं हम आई एंड वी. तो नाइन्टी वन है, नाइन्टी वन के लिए देखो हम क्या लिखते हैं, तो जो नाइन्टी वन है तो आपने एल के साथ फोर एक्स नहीं लगा देने। जो हम मैंने आपको जब हमने प्रीवियस इसकी रिवीजन की थी तो उसमें मैंने आपको बताया था कि हम किसी भी सिंबल को तीन से ज़्यादा बार रिपीट नहीं करेंगे। तो हम क्या करेंगे, अब सी क्या होता है हमारा हंड्रेड, तो हंड्रेड में से हम टेन माइनस करेंगे तो ये हो गया हमारा नाइन्टी एंड हमें क्या चाहिए नाइन्टी वन, तो ये हो गया हमारा नाइन्टी वन। ओके स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, write the Hindu Arabic numeral for this. तो इसके लिए हमने क्या करना है, हिंदू अरेबिक न्यूमेरल चाहिए बना कन्वर्ट करना है हमने। तो एल क्या होता है हमारा फिफ्टी, तो अब मैं आपको दिखाई दिखाई देता हूँ, इधर देखो एल का क्या मतलब होता है फिफ्टी, एक्स का क्या मतलब होता है टेन, नेक्स्ट एक्स का क्या मतलब होता है टेन। क्यों प्लस कर रहा हूँ, क्योंकि जो बड़ा सिंबल है, बड़ा नंबर है, उसके राइट हैंड साइड में छोटे सिंबल पड़े हैं। तो देखो टेन टेन और आई वी का क्या मतलब होता है फोर, तो ये क्या हो गया फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी एंड ये क्या हो गया सेवेंटी फोर। इसी तरीके से तो ये तो आपको पता चल गया है फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, एटी। तो देखो fifty plus ten plus ten plus ten, क्योंकि तीन एक्स पड़ी थी तो तीन एक्स का क्या मतलब होता है टेन टेन टेन। तो ये क्या हो गया fifty, sixty, seventy and eighty, तो ये हमारा क्या नंबर हो गया एट्टी। ओके स्टूडेंट, तो देखो अब एक्स सी, सी क्या होता है हंड्रेड, एक्स क्या होता है टेन और वी क्या होता है फाइव। तो जो है हमारा एक्स है वो बड़े नंबर में के लेफ़्ट हैंड साइड में पड़ा है, तो लेफ़्ट हैंड साइड में पड़ा हो तो हम क्या कर देते हैं, उस नंबर में से इस बड़े नंबर, बड़े नंबर में से उस छोटे नंबर को माइनस कर देते हैं और प्लस कर देते हैं जो राइट में पड़ा हो। तो ये हो गया। तो hundred minus ten is ninety plus five is ninety five. तो ये हो गया हमारा रोमन न्यूमेरल से हिंदू अरेबिक में कन्वर्ट। जो थर्ड है हमारा, थर्ड क्या है, हमने कंपैरिजन करना है इन नंबर का। तो पहले हम रोमन न्यूमेरल में से हमने हिंदू अरेबिक में कन्वर्ट कर देते हैं, इजी हो जाता है उसको कंपैरिजन करना। तो ये क्या है हमारा सी, सी का क्या मतलब होता है हंड्रेड, तो सी का क्या मतलब होता है हंड्रेड, एक्स का क्या मतलब होता है हमारे पास टेन। तो स्टूडेंट्स ये हो गया ninety five six seven eight, तो ये हो गया नाइन्टी एट। एंड देखो ये स्टूडेंट्स ये क्या हो गया, सी एक्स सी का क्या मतलब होता है नाइन्टी, यह हो गया आई एक्स का क्या मतलब होता है नाइन, तो ये हो गया नाइन्टी नाइन। तो स्टूडेंट्स अब हमें पता चल रहा है इजीली, आपने ये ऐसे रफ में करके देख लेना है। तो नाइन्टी एट या नाइन्टी नाइन कौन सा बड़ा है नाइन्टी नाइन, तो हमने सिंबल यूज कर लेना है। तो ये क्या है लेस देन, तो जो नाइन्टी एट है वो लेस देन है नाइन्टी नाइन के। ऐसे ही स्टूडेंट्स हमने नेक्स्ट करना है, हमारे पास क्या है एल एक्स, एल एक्स का क्या मतलब होता है, एल का मतलब होता है फिफ्टी, जो स्मॉल सिंबल है वो उसके राइट में पड़ा है तो ये प्लस हो जाएगा। तो एल एक्स का क्या मतलब होता है सिक्सटी, एक्स एल। देखो अब बड़े जो सिंबल है फिफ्टी है, फिफ्टी के लेफ्ट में टेन पड़ा है, तो अब हम क्या करेंगे माइनस करेंगे, fifty minus ten is forty. Students तो आपको पता चल रहा है कौन सा नंबर बड़ा है, एल एक्स सिक्सटी बड़ा है फोर्टी से, तो ये greater than this, sixty is greater than forty. I hope students आपको ये भी कंसेप्ट में आ, कोई दिक्कत नहीं होगी, क्लियर हो गया होगा। तो जो नेक्स्ट है हमारे पास वो क्या है, write the answer in Roman numeral. अब हमें रोमन न्यूमेरल में प्लस करने को बोला गया है और जो आंसर आएगा, जो सम आएगा, वो भी हमने निकाल के रोमन न्यूमेरल में ही लिखना है। तो स्टूडेंट्स पहले तो हम ये नंबर देखते हैं कितना है, थ्री एक्स, थ्री एक्स पड़े हैं, तो ये ten plus ten twenty thirty and ये क्या है नाइन, ये तो ये हो गया थर्टी नाइन प्लस ये क्या है फाइव सिक्स सेवन एट। तो जो इन इसका सम आएगा thirty nine plus eight is forty seven. तो अब जो हमने सम लिखना है वो भी रोमन न्यूमेरल में ही लिखना है ना, तो फोर्टी सेवन को हम कैसे लिखेंगे स्टूडेंट्स? तो पहले फोर्टी देख लो कैसे लिखते हैं हम। देखो ऊपर भी मैंने आपको बताया था, तो एल फोर्टी का वैसे तो कोई सिंबल नहीं है, आपने फोर एक्स नहीं लिख देने, क्योंकि आपने मैंने आपको ऊपर भी बता दिया, पहले कई बार बता दिया, सिर्फ तीन बार ही हम रिपीट कर सकते हैं किसी भी सिंबल को, ठीक है स्टूडेंट्स, तीन से ज़्यादा नहीं। तो हमारे पास एल जो होता है वो फिफ्टी का सिंबल होता है, तो जब एल के हम लेफ़्ट साइड एक्स लगा देते हैं तो वो किसका सिंबल हो जाता है, फोर्टी का। तो अब हमने क्या लिखना है, फोर्टी सेवन। तो सेवन का क्या सिंबल होता है, वी आई आई। तो ये हमारा क्या हो गया, फोर्टी सेवन इसका आंसर आ गया। ओके स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट हम देखते हैं C X C, sorry X and C. तो जो सी है वो हंड्रेड का है एंड एक्स का है वो टेन का। जो बिगर नंबर के left hand side smaller number पड़ा है तो ये क्या हो गया माइनस, तो hundred minus ten is ninety plus X L किसका आता है फोर्टी का। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्या हो गया वन थर्टी इसका आंसर आ गया। तो अब हमने वन थर्टी को रोमन न्यूमेरल में लिखना है, तो one thirty, one hundred thirty. Okay, तो हंड्रेड के लिए क्या सिंबल होता है स्टूडेंट्स, एक्स, एंड थर्टी के लिए कोई सिंबल नहीं होता, हम किसी भी सिंबल को तीन बार तो रिपीट कर सकते हैं राइट हैंड साइड। तो थर्टी क्या होगा एक्स, तो ये क्या हो गया one hundred ten, one hundred twenty and one hundred thirty. तो स्टूडेंट्स ऐसे आपने ये रोमन न्यूमेरल का जो कंसेप्ट है कर लेना है, इजी है। आई होप ये आपको समझ आया होगा। स्टूडेंट्स आज के लिए सिर्फ इतना ही, थैंक यू.